एपल और गूगल पिक्सल के फोन्स का सबसे ज्यादा यूज क्यों किया जाता है शो ओफ अभी भी सेकंड नमबर पर है फोटोज अभी भी लिस्ट में फर्स नमबर पर है जिसको वीवो एक सीरीज से किल करता जा रहा है फोटोग्राफी तो यहाँ DSLR जैसी आने लग गई ह और पाकी सबी फीचर्स एंड स्पैक्स भी X80 में आपको हाई एंड देखने को मिल रहे हैं तो पीछे तो छोड़ ही दिया है अब इसी के बारे में बात करने वाले हैं ऐसा कैसे हुआ अब वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो तो भी कर लेना सबसे पहले बात करें X-series photos के बारे में जाने जाती है और जब से काल जीज X-series में आया है तो camera quality DSLR जैसी होती जा रही है अब ऐसे कैसे तो काल जीज की T-star coating lens पर की जाती है और plastic lens का यूज ना करके यहाँ पर glass lens का यूज किया जाता है जिससे light pass सही ढंक से हो और internally reflect नहीं हो पाती जिससे sensor पर focus अच्छा बनता है जो low light condition photos में काम आती है यह आपको X80 में देखने को मिल रहा है लेकिन जब तक camera sensor अच्छा ना हो तो low light कैसे perform कर पाएगा इसलिए X80 pro में आपको 50 megapixel camera sensor देखने को मिलता है जो custom image sensor Samsung के साथ collaboration करके बनाया गया है जो वीवो X80 की अगर बात करें तो Sony IMX 866 यूज किया गया है मतलब कि यहां पर बड़ा image sensor लगाने की बजाए उनके lens की quality improvement करने पर काम किया गया है जो आपको smooth and clear image quality दे रहा है X80 pro में आपको image single processing के लिए snapdragon 8 Gen 1 देखने को मिलता है और साथ ही यहां पर X80 की अगर बात करें तो dimensity 900 मिलत है जो पहली पार आपको यहां पर इस प्राइज में देखने को मिलेगा जिसके साथ वीवो की वीवन प्लस चीप भी implement की गई है यहां पर जो plane में एक engine की तरह यूज नहीं की गई है कि एक बन होने पर दूसरा चालू हो जाए इसका use image processing and low light image को better करने के लिए इस implement किया गय जाता है जो है MEMC मतलब कि यहां पर गेम अगर आप चलाते हो तो frames rate यहां पर बढ़ा देता है अगर 60 और 90 fps पर गेम लोग है तो आप 120 हर्ट या 240 हर्ट तो कीचे आराम सब ले जा सकते हो जिसे better experience आपको मिलेगा अब इतना सब बता दिया image sensor भी बता दे तो यहां पर 50 megapixel का main और 48 megapixel का ultra wide 12 megapixel का 2x telephoto lens देखने को मिलता है साथ ही आप periscope जूम तो भूली गए थे जो 8 megapixel का दिया गया है यहां सभी camera usable है क्योंकि बहुत से phones में AI camera बोलकर 4 दे देते हैं जिसमें से सिर्फ यूज का तो एक ही होता है वो मेरे पास भी है आप बता सकते हो वो कुन से व background को आपकी इच्छा के अनुसर blur कर सकता है अब वीडियो बनाते time ही लेगा जिसको दूर करने के लिए यहां पर inbuilt gimbal भी दिया गया है जो 2x telephoto lens में दिया गया है जिससे slow-mo shorts और cinematic shorts ले सकते हैं जो अगर ultra wide में होता तो साइद और better perform कर पता है HDR तो सब को पता ही होगा उससे उपर xdr accident diamond range यहां पर आपको देखने को मिलती है जो आपके photos को बहुत clear and sharp देखने को बना देगा जिससे सही मज़ा आएगा और इसका मज़ा तभी आप उठा पाओगे जबकि आपके display में xdr sport करता होगा x80 pro में हर condition के लिए camera को बनाया गया है जिससे low light dim light sharp light सभी जगह के यह अपने हिसाब से अपने आपको adjust कर लेगा अब आपको इतनी सारी बाते मैंने बता दी जिससे clear पता चल रहा है कि apple और pixel का real competition camera quality में अगर बात करें तो x80 pro ही है जो price में आपको बहुत कम देखने को मिलता है x70 series की बात करें तो उसका upgraded version यहां देखने को मिलता है जिसमें बहुत सारे ऐसे features है जो other brands से vivo को अलग stand out कर रहे हैं जिसका आप clearly पता चल रहा होगा जो vivo x series के लिए claim करता है professional photography वो यहां आपको देखने को मिल रही है जो आपको professional photos क्लिक करने में बहुत मदद करेंगा and display की अगर बात करें तो 6.75 inches 2K E5 AMOLED display मिलती है जो 120 Hz adaptive refresh rate के साथ 80 watt की टेकनोलजी देखने को मिलती है अब आपको जो कुछ एक flexi phone में देखने को मिलता है वो सभी चीजे इसमें देखने को मिल रही है अब pricing की अगर बात करें तो x80 pro आपको around 80,000 में मिल जाएगा जो अपनी price को justify भी करता है and x80 की अगर बात करें तो around 55,000 में मिल जाएगा जी ये phone pro पर camera के लिए use किया गया है जिसके frank opinion की अगर बात करें तो x80 pro जीत जाता है apple और google pixel की अगर बात करें तो अब आपका क्या मानना है comment करके हमें जरूर बताए वीडियो पसंद आयो तो like करें और channel पर नहीं हो तो subscribe करें फिर मिलते हैं आपसे next वीडियो में तब तक गोड़ अबदाओ बात करें